Hello everyone, this is Nishu and you are watching Unusual Way. तो चलिए आज पढ़ते हैं इंडिया सिंस इंडिपेंडेंस का chapter 3, politics of planned development. तो इस चैप्टर में हम बेसिकली ये पढ़ेंगे कि इंडिया ने किस तरीके से अपनी इकोनॉमी को प्लान तरीके से डेवलप करने के लिए किस तरह की पॉलिसीज अपनाई। तो चलिए शुरू करते हैं। ओके, तो जब भी हम डेवलपमेंट वर्ड सुनते हैं तो डेवलपमेंट तो भाई सभी चाहते हैं, सभी लोग चाहते हैं कि सबका डेवलपमेंट हो और सभी के लिए डेवलपमेंट की मीनिंग अलग-अलग हो सकती है। जैसे एग्जाम्पल के थ्रू समझते हैं, जैसे इंडस्ट्रियलिस्ट की बात करते हैं। अब इंडस्ट्रियलिस्ट से पूछें कि डेवलपमेंट का मतलब क्या हो सकता है, तो एक इंडस्ट्रियलिस्ट के लिए डेवलपमेंट का मतलब हो सकता है इंडस्ट्री में ग्रोथ करना, दूसरा कंज्यूमर की कंज्यूमर्स में ग्रोथ होना ताकि इंडस्ट्री बढ़े, कंज्यूमर्स बढ़े, ताकि उनका जो प्रोडक्ट है उनका कंजम्पशन बढ़े। अब दूसरी तरफ अगर हम पीजेंट की बात करें कि पीजेंट के लिए डेवलपमेंट का मतलब क्या हो सकता है, तो पीजेंट्स के लिए डेवलपमेंट का मतलब हो सकता है कि फार्मिंग में ग्रोथ आना। अब क्योंकि पीजेंट्स एग्रीकल्चर पे डिपेंड होते हैं तो भाई वो तो यही चाहेंगे कि, कि एग्रीकल्चर में ग्रोथ हो ताकि उनको प्रॉफिट ज़्यादा से ज़्यादा हो। और अगर लोअर क्लास की बात करें कि लोअर क्लास के लिए डेवलपमेंट का मतलब क्या होता है, तो लोअर क्लास के लिए हो सकता है कि लिविंग स्टैंडर्ड को बढ़ाना, क्योंकि कई बार देखा गया है कि लोअर क्लास सोसाइटी जो होती है उनका जो लिविंग स्टैंडर्ड होता है वो काफ़ी नीचे होता है। तो उनका ऑब्जेक्टिव यही हो सकता है कि हमारे लिए तो भैया डेवलपमेंट का मतलब यही है कि हमारे लिए लिविंग स्टैंडर्ड में बढ़ोतरी हो जाए। तो देखिए आप किस तरीके से देख सकते हैं कि डेवलपमेंट का मतलब सबके लिए अलग-अलग है। अब अलग-अलग लोग अलग-अलग तरीके से डेवलपमेंट का मतलब निकाल सकते हैं। ज़रूरी नहीं है कि एक व्यक्ति के लिए जो डेवलपमेंट का मतलब लगता है वही दूसरे के लिए भी हो। सो इस तरीके से डेवलपमेंट सबके लिए अलग-अलग हो सकता है। और अगर हम अब, अब हम डेवलपमेंट की बात करें कंट्री इंडिया के रेफरेंस में कि इंडिया के लिए डेवलपमेंट का मतलब क्या था, तो देखिए जब भी कोई भी व्यक्ति डेवलपमेंट वर्ड सुनता है तो उसके दिमाग में क्या आता है, इंडस्ट्रियलाइज्ड कंट्री। जिस तरीके से यूरोप और नॉर्थ अमेरिका की जो कंट्रीज हैं उनका जो डेवलपमेंट हुआ है तो इंडस्ट्रीज काफ़ी इस्टेब्लिश हो चुकी हैं, तो हमारे दिमाग में यही आता है कि भाई डेवलपमेंट का मतलब होता है कि जहाँ पर इंडस्ट्री इस्टेब्लिश हो चुकी हो वो डेवलप्ड कंट्रीज कही जाती हैं। और दूसरा कॉन्सेप्ट है मॉडर्नाइजेशन, जो डेवलपमेंट से ही जुड़ा हुआ है। अब ये भी माना जाता है कि डेवलपमेंट की ओर वही कंट्री बढ़ पाती है जो मॉडर्नाइजेशन के फेज में हो। अब जैसे इंडिया के एग्जाम्पल लेते हैं, इंडिया भी मॉडर्नाइजेशन के फेज में ही है। अब कई बार ये भी देखा गया है कि मॉडर्नाइजेशन की वजह से क्या होता है, जो कंट्री की ट्रेडिशनल सोशल स्ट्रक्चर होता है उसका ब्रेकडाउन हो जाता है, मतलब वो टूट जाता है। इंडिया के एग्जाम्पल लेके समझते हैं, जैसे इंडिया में आपने कई बार देखा होगा, जैसे आप कई बार बोलते हैं कि इंडिया जो है वो मॉडर्नाइजेशन के फेज में है। अब मॉडर्नाइजेशन के फेज की वजह से इंडिया के कई सारे ट्रेडिशनल सोशल स्ट्रक्चर्स हैं वो टूटे हैं। जैसे एक सोशल स्ट्रक्चर ये था कि विमेन को एजुकेशन नहीं लेनी चाहिए, ये सोशल स्ट्रक्चर टूटा।
एक और इसी से एसोसिएटेड है कि विमेन जॉब भी नहीं कर सकती, अर्निंग भी नहीं कर सकती हैं, ये उनको नहीं कराना चाहिए। तो देखिए जिस तरीके से इंडिया मॉडर्न हो रहा है उसी तरीके से इंडिया की जो ट्रेडिशनल सोशल स्ट्रक्चर्स हैं वो भी ब्रेक डाउन हो रही है। तो जब हम डेवलपमेंट के फेज में आते हैं तो कई सारे कॉन्सेप्ट्स कंट्री के टूट जाते हैं। ओके, तो अगर हम डेवलपमेंट इंडिया के रेफरेंस में पढ़े कि इंडिया के रेफरेंस में डेवलपमेंट क्या हो सकता है, और ये हम अभी की बात नहीं कर रहे हैं, ये हम 1947 के बारे में बात कर रहे हैं जब इंडिया आज़ाद हुआ था। तो उस समय पे इंडिया के लिए डेवलपमेंट का मतलब क्या था? तो उस समय पे इंडिया इकोनॉमिकल ग्रोथ चाहती थी। इंडिया का डेवलपमेंट का मतलब यही था कि इंडिया में इकोनॉमिकल ग्रोथ हो, मतलब इंडस्ट्रीज स्टैब्लिश हो, इंडिया में इनकम आए और इंडिया की जो जीडीपी है वो बढ़े, यही कॉन्सेप्ट था इंडिया के लिए। दूसरा था सोशल जस्टिस, कि अगर हम इंडस्ट्री इंडिया में स्टैब्लिश भी कर दे तो हमें सोशल जस्टिस भी मिलना चाहिए। अब क्योंकि इंडिया में अलग-अलग वैरायटी के लोग थे, मतलब कुछ लोग अपर क्लास थे, कुछ मिडिल क्लास थे, कुछ लोअर क्लास थे, तो इन सभी को सोशल जस्टिस मिलना चाहिए, इन सभी को वर्क मिलना चाहिए और उन वर्क का मिनिमम वेजेस सभी को मिलना चाहिए। तो ये था सोशल जस्टिस। और थर्ड हमारा कॉन्सेप्ट था इकोनॉमिकल जस्टिस, कि इकोनॉमिकल जस्टिस भी मिले। ऐसा नहीं है कि सिर्फ एक अपर क्लास सोसाइटी है उसी को सारे जॉब ऑफर हो रहे हैं, या फिर इंडिया ने इकोनॉमी इस तरीके से फ्रेम कर दिया है कि सिर्फ और सिर्फ अपर क्लास सोसाइटी को ही फायदा हो रहा है, जो मिडिल क्लास है या जो लोअर क्लास है उनका कुछ भी फायदा नहीं हो पा रहा है। तो इस तरीके से इंडिया ये भी चाहती थी कि इंडिया में इकोनॉमिकल जस्टिस आए, सबको समान तरीके से विकसित किया जा सके। ओके, अब क्योंकि हम इंडिया के बारे में बात कर रहे हैं कि इंडिया के सामने मॉडर्न, इंडिया के सामने डेवलपमेंट का मतलब क्या था, तो जब इंडिया को ये समझ आ गया कि भाई अब तो इंडिया को डेवलपमेंट की ओर जाना है, मतलब इंडिया को अपना डेवलपमेंट करना है, तो क्या-क्या ऑप्शंस हमारे सामने आए। तो पहला ऑप्शन था कैपिटलिस्ट मॉडल, जो यूएसए के द्वारा अपनाया गया था। और इस कैपिटलिस्ट मॉडल में क्या कॉन्सेप्ट था, ये कंपटीशन को फॉलो करती थी। ये कहती थी कि कंट्री में कंपटीशन होना चाहिए और स्टेट का इकोनॉमी में इंटरवेंशन नहीं होना चाहिए, इकोनॉमी को बिल्कुल फ्री कर देना चाहिए, स्टेट को कभी भी इकोनॉमी में इंटरफेयर नहीं करना चाहिए, इससे डेवलपमेंट के पाथ पर ऑब्स्टेकल्स आते हैं। और दूसरा मॉडल क्या था, दूसरा मॉडल था सोशलिस्ट मॉडल। सोशलिस्ट मॉडल किसका था, यूएसएसआर का। अब सोशलिस्ट जो मॉडल था वो USSR, Union of Soviet Socialist Republic में फॉलो होता था। अब सोशलिस्ट मॉडल क्या कहता था, सोशलिस्ट मॉडल कहता था कि जो स्टेट है उसको वही काम करने चाहिए जिससे सोसाइटी का वेलफेयर हो सके, मतलब स्टेट को हमेशा सोसाइटी के वेलफेयर के लिए ही काम करना चाहिए और स्टेट को इकोनॉमी में कंट्रोल करना चाहिए, क्योंकि अगर स्टेट इकोनॉमी को कंट्रोल नहीं करेगी तो वो अपर क्लास सेक्शन जो अमीर लोग हैं वो इकोनॉमी को कंट्रोल करने लगेंगे। तो, तो सोशलिस्ट मॉडल का यही कॉन्सेप्ट था कि हमेशा कंट्री की वेलफेयर के लिए ही काम करना चाहिए। और कैपिटलिस्ट मॉडल का ये कॉन्सेप्ट था कि कंपटीशन होना चाहिए और इकोनॉमी को फ्री कर देना चाहिए। अब इंडिया के सामने दोनों ही ऑप्शन थे, कैपिटलिस्ट मॉडल भी था और सोशलिस्ट मॉडल भी था।
अब इंडिया की सिचुएशन की बात करते हैं कि उस समय पे इंडिया की सिचुएशन क्या थी। अब उस समय पे इंडिया बहुत बुरी तरीके से पॉवर्टी फेस कर रहा था, क्योंकि अभी हाल ही में 1947 में ही आज़ाद हुआ था। दूसरा, इंडिया को सोशल एंड इकोनॉमिकल ग्रोथ करना था, क्योंकि जब ब्रिटिशर्स गए थे तो ऑब्वियसली काफ़ी सारा वो डिस्ट्रक्शन इंडिया के लिए करके जा चुके थे। तो पहला तो ऑब्जेक्टिव यही था इंडिया का कि हमें पॉवर्टी को कम करना है और दूसरा सोशल एंड इकोनॉमिकल ग्रोथ करना है इंडिया में, ताकि सभी जो इंडिया में हर एक तबका है उन सभी तबकों का विकास हो सके। और ये जो दो कॉन्सेप्ट्स थे ये इंडिया के लिए प्राइमरी रिस्पॉन्सिबिलिटी थी। मतलब इंडिया चाहती थी कि सबसे पहले हमें इन्हीं को कवर करना है, पॉवर्टी को रिड्यूस करना है and social and economical growth को बढ़ाना है, और यही हमारी प्राइमरी रिस्पॉन्सिबिलिटी है। बाकी सारी चीज़ें तो हम बाद में भी कर लेंगे। ओके, तो जब अब इंडिया को समझ आ गया कि भाई डेवलपमेंट करना है, तो अब इंडिया के सामने ये प्रॉब्लम आई कि अब इसकी प्लानिंग करनी पड़ेगी, क्योंकि देखिए डेवलपमेंट कोई हलवा थोड़ी है कि एकदम से बोला और हो गया। उसके लिए प्लानिंग, एक स्ट्रिंजेंट प्लानिंग की ज़रूरत है जो उसको बना सके। तो अब ऑप्शन ये था कि इंडिया के सामने दो लोग थे, एक तो था प्राइवेट सेक्टर। प्राइवेट सेक्टर, अब ये सोचा गया कि क्या करें, डेवलपमेंट के लिए जो प्लानिंग करनी है क्या वो प्राइवेट सेक्टर के हाथों दे दे। तो ये देखा गया कि अगर सारा पावर प्राइवेट सेक्टर के हाथ में दे देंगे तो जो इंडिया की सिचुएशन है वो और भी ज़्यादा बिगड़ जाएगी, क्योंकि देखिए प्राइवेट सेक्टर क्या करेगा, प्राइवेट सेक्टर तो अपना विकास करने की सोचेगा, तो वो क्या करेगा, इंडस्ट्रीज लगाएगा। और इसमें जो लोअर क्लास पीपल है, जो लेबर क्लास है, जो लेबर है, जो बिल्कुल गरीब लोग हैं, उनका क्या होगा, शोषण होगा। तो भाई ये देखा गया कि सारी पावर प्राइवेट सेक्टर को तो नहीं दी जा सकती, नहीं तो इंडिया की सिचुएशन और भी ज़्यादा ख़राब हो जाएगी। फिर ये डिसाइड करा गया कि भाई इस तरीके से तो गवर्नमेंट ही सही है जो डेवलपमेंट के लिए प्लानिंग अच्छी तरीके से कर सकती है, क्योंकि देखिए गवर्नमेंट जब करेगी तो गवर्नमेंट दोनों को ध्यान में रख के करेगी, जो बिजनेसमैन है उनको भी ध्यान में रख के करेगी और जो इंडिया में लोअर क्लास पीपल हैं, जो गरीब लोग हैं, उनका भी ध्यान में रख के करेगी। तो इस तो इसीलिए डिसाइड करा गया कि इंडिया में जो डेवलपमेंट होगा वो गवर्नमेंट को दे दिया जाएगा। अब गवर्नमेंट डिसाइड करेगी कि किस तरीके से प्लानिंग करनी है और इंडिया की इकोनॉमी को दोबारा से रीबिल्ड करेगी, ताकि वो अच्छे से सालों में ही सारे जो लॉस हुए हैं वो सारा कुछ कवर कर सके। तो इस तरीके से इंडिया में प्लानिंग कमीशन को स्टैब्लिश करा गया। यही पूरा कॉन्सेप्ट था और यही अवधारणा थी, इसी वजह से प्लानिंग कमीशन को इंडिया में लाया गया। कब स्टैब्लिश करा गया? 1950 में। 1950 में इंडिया में प्लानिंग कमीशन को स्टैब्लिश कर दिया गया था। और इसी के साथ साथ के चेयरमैन थे इंडिया के ही प्राइम मिनिस्टर पंडित जवाहरलाल नेहरू। और एक और चीज़ कि ये जो प्लानिंग कमीशन है, ये जो कॉन्सेप्ट है प्लानिंग कमीशन, ये कहाँ से लिया गया, कौन से देश से लिया गया? तो ये आइडिया लिया गया था यूएसएसआर से, मतलब Union of Soviet Socialist Republic, जिसको अब रशिया के नाम से भी जानते हैं, क्योंकि अब ये यूएसएसआर रहा नहीं। तो वहीं से लिया गया, क्योंकि पहले यूएसएसआर में ही प्लानिंग कमीशन चलती थी, तो वहीं से इंडिया ने भी प्लानिंग कमीशन का आइडिया लिया।
अब इसमें करा क्या इंडिया ने, तो देखिए प्लानिंग कमीशन के तहत इंडिया में फाइव इयर्स के लिए प्लान पहले से ही बना लिया जाता था। मतलब आने वाले पाँच सालों के लिए प्लान एडवांस में बना लेंगे और पूरे पाँच साल वही प्लान को एग्जीक्यूट करेंगे इंडिया में। तो ये था इंडिया का ऑब्जेक्टिव। अब इसी के तहत फर्स्ट फाइव ईयर प्लान लाया गया। ये देखिए प्लानिंग कमीशन प्लान बनाता था और ये प्लान एक दो साल या छः महीने के लिए नहीं बनता था, ये पूरे फाइव ईयर के लिए बनता था। तो पहला फाइव ईयर प्लान आया 1951 से 1956 तक, मतलब फर्स्ट फाइव ईयर प्लान आया था 1951 में। अब फर्स्ट फाइव ईयर प्लान आया तो इसका फोकस क्या था, ये किस चीज़ के ऊपर काम कर रहा था, तो ये कर रहा था एग्रेरियन सेक्टर के ऊपर, मतलब एग्रीकल्चर को बढ़ाने के ऊपर ये planning commission first five year plan लाया गया था। और इसके तहत क्या-क्या डिसीजंस लिए गए, तो इसके तह-, इसके तहत डैम्स बनाए गए, बांध बनाए गए बहुत ज़्यादा मात्रा में, और दूसरा इरिगेशन फैसिलिटीज़ को इम्प्रूव करा गया ताकि जो फार्मर्स हैं उनको परेशानी फेस ना करनी पड़े। तो first five year plan focus किस पे था, एग्रीकल्चर पे। और क्या-क्या करा गया, डैम्स बनाए गए, कल्चर में जो टूल्स यूज़ करे जाते थे उनको भी एडवांस तरीके से बनाया गया। मतलब पूरा फोकस जो था वो एग्रीकल्चर पर ही था कि प्रोडक्शन को ज़्यादा से ज़्यादा बढ़ाया जा सके। उसके बाद 1956 में फर्स्ट फाइव ईयर प्लान ख़त्म हुआ। फिर उसके बाद सेकंड फाइव ईयर प्लान आया। सेकंड फाइव ईयर प्लान आया 1956 में, जो 1961 तक चला। अब सेकंड फाइव ईयर प्लान में क्या करा गया, ये किस चीज़ के ऊपर फोकस था, ये था हैवी इंडस्ट्रीज। मतलब 1956 से लेके 1961 तक जो भी काम करे गया था वो इंडस्ट्री को ध्यान में रख के करा गया था। इंडस्ट्री की ग्रोथ को बढ़ाने के लिए ही ये फाइव ईयर प्लान लाया गया था। और इसका श्रेय किसको जाता है, इसका श्रेय जाता है पीसी महालनोबिस को। Please remember it. Okay, तो अब हम पढ़ते हैं थर्ड फाइव ईयर प्लान। तो थर्ड फाइव ईयर प्लान लाया गया 1961 में और ये चला 1966 तक। अब इसमें किसी एक चीज़ के ऊपर फोकस नहीं करा गया। पहले देखिए, पहले में करा गया था एग्रीकल्चर पे, और दूसरा फाइव ईयर प्लान जब आया तो वो इंडस्ट्री पे फोकस था। बट जब थर्ड फाइव ईयर प्लान आया तो इन दोनों को ही कंबाइन कर दिया गया। मतलब ये बोला गया कि पाँच साल हमने एग्रीकल्चर पे काम किया, उसकी ग्रोथ बढ़ाई, फिर पाँच साल हमने इंडस्ट्री पे भी काम किया, उसकी भी ग्रोथ बढ़ाई। तो थर्ड फाइव ईयर प्लान में दोनों पे ही काम करा गया। देखिए, third five year plan agriculture के लिए बना था और इंडस्ट्री के लिए बना था, मतलब इन दोनों पर ही काम हो रहा था। अब इंडिया की अगर हम बात करें तो इंडिया में जैसे कि हमने बात करा कि इंडिया के सामने दो कॉन्सेप्ट थे, एक तो था कैपिटलिज्म, दूसरा था सोशलिज्म। कैपिटलिज्म बोलता था कि इंडस्ट्री को ग्रोथ करा जाए, इंडस्ट्री को बढ़ाया जाए ताकि इंडिया का, अ, कंट्री का डेवलपमेंट हो। और सोशलिज्म ये कहता था कि हमेशा सोशल वेलफेयर करो, अगर सोशल वेलफेयर करोगे, लोगों की जो लिविंग स्टैंडर्ड है अगर वो बढ़ गया तो इकोनॉमी अपने आप बढ़ जाएगी। तो ये दो कॉन्सेप्ट थे। अब इंडिया इन दोनों में से एक अपनाती, नहीं अपनाती, दूसरा अपनाती है, दोनों। तो इंडिया ने इन दोनों ही आइडियोलॉजी को अपनाया। मतलब इंडिया का ये नहीं था कि इंडिया सिर्फ कैपिटलिज्म आइडियोलॉजी को फॉलो करने लग गया, नहीं, ना ही सोशलिज्म को अकेले फॉलो करा। इंडिया ने मिक्स्ड इकोनॉमी अपनाई, मतलब दोनों को ही अपनाया, क्योंकि इंडिया को पता चल चुका था कि इंडिया में दो तरह के लोग हैं। कुछ लोग तो ऐसे हैं जो बिजनेसमैन हैं, जो अपना डेवलपमेंट करना चाहते हैं, और कुछ लोग इतने गरीब हैं जो लोअर क्लास में आते हैं कि उनको मिनिमम स्टैंडर्ड ऑफ लिविंग भी प्राप्त नहीं हो पाता। तो इस वजह से इंडिया ने मिक्स्ड इकोनॉमी को अपनाया, ना ही कैपिटलिज्म को अप-, अकेले अपनाया, ना ही सोशलिज्म को अकेले अपनाया। फिर अपने आंसर को किस तरीके से जस्टिफाई कर सकते हैं आप लोग, तो आप ये बताएंगे कि इंडिया ने मिक्स्ड इकोनॉमी को अपनाया था, जिसके तहत इंडिया ने कई सारे डैम्स बनाए, जैसे भाखड़ा एंड नांगल, हीराकुड, ये सारे डैम्स इंडिया ने बनाए। इसी के तहत हैवी इंडस्ट्री भी इंडिया ने लगाई थी, जैसे स्टील प्लांट बहुत सारे लगवाए थे, ऑयल रिफाइनरीज लगवाई थी और प्रो-, डिफेंस प्रोडक्शन के लिए भी काम करा था। और इसी के साथ साथ ट्रांसपोर्टेशन एंड कम्युनिकेशन के लिए इंफ्रास्ट्रक्चर भी इंडिया ने बनाया था। तो इस सभी एग्जाम्पल से आप ये जस्टिफाई कर सकते हैं कि इंडिया ने मिक्स्ड इकोनॉमी अपनाई थी। इंडिया ने किसी एक वर्ग के लोग को ही सिर्फ फेवर नहीं करा, ये दोनों लोगों को साथ में लेके चल रहा था। तो अब बात करते हैं बॉम्बे प्लान की कि बॉम्बे प्लान क्या था। देखिए 1944 में इंडिया के कुछ बिग इंडस्ट्रीज एक साथ आते हैं और जॉइंट प्रपोजल के लिए एक ड्राफ्ट बनाते हैं। और ये ड्राफ्ट किसके लिए था? प्लान्ड इकोनॉमी के लिए, कि इंडिया को किस तरीके से प्लान्ड इकोनॉमी चलाने में कौन-कौन सी पॉलिसीज है या क्या-क्या ध्यान में रखना चाहिए। तो इसी को बॉम्बे प्लान कहा जाता है। देखिए बॉम्बे प्लान का मतलब यही है कि 1954 में कुछ बिग इंडस्ट्रीज थे, वो एक साथ आते हैं और एक प्रपोजल तैयार करते हैं। और उस प्रपोजल, वो प्रपोजल किसके लिए था? वो प्रपोजल प्लान्ड इकोनॉमी के लिए था कि इंडिया को प्लान्ड इकोनॉमी को चलाने के लिए क्या-क्या दिक्कतें या क्या-क्या सॉल्यूशंस हो सकते हैं। बात करते हैं इसके एम के बारे में कि इसका एम क्या था। तो इसका एम था कि इंडिया मेजर इनिशिएटिव्स ले इंडस्ट्रीज में और इकोनॉमिक इन्वेस्टमेंट में। अब देखिए क्योंकि बिग इंडस्ट्रियलिस्ट थे तो ये यही चाहते थे कि इंडिया में इंडस्ट्री की ग्रोथ हो और इन्वेस्टमेंट इंडिया करे, क्योंकि सभी वो नहीं कर सकते। तो ये ही था Bombay plan. So that's all for today. Thank you so much for watching this video. I hope that video was helpful to you all. If you like that video, so please hit the bell icon and subscribe the channel. Further topics we would carry on in upcoming videos. Thank you so much.